आप भी अपने फॉन पे का पासवर्ड भूल गए हैं या याद नहीं है आपने अकाउंट फॉन पे बनाए था पासवर्ड आपको याद नहीं है क्या हमने डाला था और बहुत पुराना हो गया है और आपको लोगाट करके लोगिंग करना है तो आपको याद नहीं होगा प कि आंपड़ना नया पास्विट्ट कर सकते हैं कैसे बनाएंगे इस वीडियो में से सेसाथ स्टेभबा एक आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने पासवर्ड को चल्लिश कर सकते हैं नया बना सकते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा नाम जाले जी मैं हूँ केस्ट आप सभी काता है दिल से टेक्निकल वर्ल्ड एमजे चैनल पर आप सभी दोस्तों का स्वाइद करता हूं दोस्तों अगर इस चैनल पर नहीं आये हैं पहली बार विजिट करने तो चैनल को जरूर सब्सक तो आप भी चाते हैं अपने फॉन पे का पासवर्ड भूल गए हैं या आपको याद नहीं आपने बनाया था और याद नहीं है तो इस वीडियो में बताऊंगा सो वीडियो को बिनस्किप के लास्ट तक जरूर देखना ताकि आप भी सीख सकें फॉन पे का पासवर्ड कै है कैसे चेंज कर सकते हैं आपको सबसे पहले अपना फॉन पे ऑपन करना है फॉन पे जैसे ऑपन करेंगे यहाँ पर कुछ इस प्रकल् sugar का इंटरफेस नजर आगा आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको क्या करना है यह लेफ्ट साइड में आपको लोगों नज नीचे आना है नीचे आने के बाद दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं सिक्योटी के नीचे सिक्योटी लोग के नीचे जस्ट लिखा है चेंज पासवर्ड इस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर आपसे पुराना पासवर्ड पुछा जा रहा है आपने क्या पुराना पासवड़ डाला था कि आप कुछ भी डाल सकते हैं पुराने पासवड में और आपungson आ रहा है आपको इसके उपर लुए क्लिक करना है क्लिक करने के बाद गाईज आपका जो फानपलर एक नंबर है उस डाल सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं set a new four digit password तो चलिए हम यहाँ पर नया password डाल लेते हैं डालने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है proceed के उपर click कर लेना है जैसे ही proceed के उपर click करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं your password has been successfully changed please login login again confirm पर click कर देंगे जैसे ही confirm पर click करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस परकार का interface नज़र आगा आपका mobile number और यहाँ पर आपको क्या करना है proceed to login के उपर click कर लेना है जैसे ही इस पर click करेंगे यहाँ पर आपको अपना जो अपने password बनाया था नया वो डालने के बाद login के उपर click कर लेंगे जैसे ही आप login के उपर click करते हैं आपका phone pay का account खुल के open हो जाता है तो इस तरह से बहुत ही इसली तरीके से आप अपना phone pay का नया password बना सकते हैं अगर आप भूल गए हैं तो उमीद करता हूँ आपको phone pay पे password कैसे नया बना सकते हैं सीख गए होंगे अगर आप इस वीडियो को पूरा last देखे हैं और वीडियो देखने के लिए आपका तहदिल से बहुत बहुत धन्यवाद और वीडियो को लाइक जरूर करें हमारी वीडियो आपको कैसी लगी जरूर हमें कमेंट करके बताएं जाद से जादा लाइक करें शेयर करें और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सस्क्राइब कर लिए और साथ में नोडिफिकेशन का बेल दबाना में आपने ताकि से अमारे आने वाले वीडियो की नाडिफिकेशन मिला आपको सबसे पहले आज के लिए तना ही फिर में ते नए वीडियो ने अप्डेट के साथ तक लिए जहीं बलते बात रहों